हेलो गाईज, वेलकम बैक तो इली ट्रेसलिंग देर न लगाते हुए चली ये वीडियो शुरू करते हैं और करते हैं इस वी खोए रैंपेशो का रिवीव और जानते ही कि इस वी के रैंपेशो की शुरुवात एवली कमपणी के मेंस डिवियन से एक नॉर्मल वन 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 मैच से हुई जहाँ पर ब्राइन डेरसन दान्टे मार्टन को फिस कर रहे थे और अगर यहाँ पर हम बात करें इस मैच की तो गाइज ये मैच इस वी के रैंपेशो को ओपन करने के लिए एक बहुत ही बड़ी है मैच था जहाँ पर हमें इस मैच के अंदर डान्टे मार्टन अपने हाइफलेंग मूस के साथ हम इंप्रेस करते भी दिखाए दिये है और वही पर ब्राइन डान्टे मार्टन का हाइफलेंग ओफेस रोखने के लिए यहाँ पर डान्टे मार्टन के पेरोगी उपर आटेक करते भी दिखाए दिये है जिससे कि ये match देखने के लिए काफी मज़ा आ रहा था क्योंकि Dante Martin कहीं से ब्याकर Brian Dixon के submission मूँ के अंदर फस रहे थे और हमें इस match के अंदर कुछ बहुत ही बड़या moments भी देखने हो मिले है जैसे कि Matt Staddle ने Brian Dixon के उपर टॉप रोप से एक बहुत ही बढ़िया पॉर्वम लगा दिया और उसके बाउजित भी Brian यहाँ पर किकाउट कर पाए और इस सब के बाद अगर यहाँ पर हम बात कर इस match की विनद की तो finally यहाँ पर Brian Dixon ने Dante Martin के उपर अटेक करकर और यह match देखते समय यह सा लग रहा था कि Brian की injury एकदम ठीक हो चुकी ही तो देखना पड़ेगा कि Brian की injury के एंगल के पीछे का मतलब क्या था या फिर A.E.W.L.E. Company ने ओएंगल एसे ही कर दिया पर इसके बाद हमें रैंपेशी उपर जो कि Hardis की तरग अपड़े पहन कर आये थे और आप समझ सकते हैं कि Hardis Young Bucks को अपने आपकी कॉपी कह रहे है इसलिए Young Bucks यहाँ पर Hardis की तरग अपड़े पहन कर आये थे और वो यहाँ पर सिर्फ Hardis की तरग अपड़े पहन कर नहीं बलकि Hardis की Old Friend यहाँ गैंगरेल को भी अपने साथ लाये थे जिससे की गैंगरेल ने स्वीक एंपेशी उपर अपना एविली कम नेतर डेब्यू किया है चो डेब्यू देखकर में तो काफी सर्प्राइस था और इसके साथ में यहाँ पर यहाँ पर देखकर सर्प्राइस था कि यहाँ पर यहाँ पर गैंगरेल तो आई है लेकिन यहाँ पर ब्रेंडन कटलर लीटा के तरह कपड़े पहन कर आये थे जो देखकर मुझे काफी ज़्यादा हसी आ रहे थी और गैज आप भी मुझे कमेंड करकर बताईए किस की उपर आपके क्या रेक्शन है पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर यहाँ पर हम बात करें इस मैच की तो गाई जैसे ही मैंच शूरू हुआ, वेसी यंग्बकस ने इस मैंच के अंदर एकदम हाडिसे तर अहँमूज लगाए है, जो हाँमूज देखकर रिफ्रेंशीट करना काफी मूझ लगा था, कि हाँपर यंग्बकसे मैंच अहांच रसल करे है, या फिर यहाँ पर हार्डी जी मैच रसल कर रहे ही क्योंकि एमूज एक दम accurate copy थी जो करना काफी मुश्किर ही पर इसकी बावजुद भी इस मैच के अंदर लोकल टैल ने यंग बस के उपर थोड़ा पर आटेक किया जो देखकर यंग बस ने यहाँ पर हार्डी को पीन करकर जीत लया है और यहाँ पर गैंगरेल भी एम बस साथ उनकी जीत इसलिवेट करे थे जो देखकर काफी मजा आ रहा था पर तभी सुप्र सियूपर यंग बस गैंग बस के सामने ला ने जा रहे थे कला पर हार्डी क्योंब Freddy कि उपर अपना अटेक करकर हार्डी को रोक लिय पर ब्रेंडन कटलर की सबसे बड़ी गलतीसा भीत हुई क्यूकि इसके बादा घरडीज और गैंग्रियाल इन तीनों ने ब्रेंडन कटलर को घेर लिया और इसके बाद गैंग्रियाल ने ब्रेंडन कटलर ही उपर अपना फिनेशर इंपेरियल compete लगाया मैट जैक्सन ने अपना फिनिशे ट्विस्ट ओफ फेट लगया और जब ब्रेंटन किटलर मार खा रहे थे तब यंगबक सिर्ण के बाहर से यह सब चीज़े देख रहे थे जिससे की हम समझ सकते है कि माना कि यंगबक सब भी हार्डीज को अपना अडर्व बांते है लेकिन यंगबक सब भी हार्डीज से डरते है और इंके अंदर गैंगरल और हर्डीज एक साथ आ गए जिनकी यो पुराने फ्रेंट्शेप दे कर काफी मज़ा आ गया पर अब देखना पड़ेगा कि आगे चलिए जब Hardies और Young Bucks की बीच में ये मैच होता है तो ये मैच इतना बड़ी है ये मैच होता है और ये मैच कोन जितता है पर इसकी बाद हमें रैंपे शुय उपर देखा कि एक बैस्टर सेग्मेंट के अंदर बात कहती है तो ये इसकी बाद हमें रैंपे शुय उपर देखा कि यहां पर दकलेम अपने मैच के लिए थी और यहां पर दकलेम की मैच इस माफी माँगी पर इसकी बात गलेम की स्टाइल में रैप गाने का कुशी कर रहा था पर अकलेम ने गनकलब को इसा नहीं करने दिया और जब यह सब चीजी से चल रही थी तब दंटे माँगने मैस के ही के लिए लेक फिर बहा पर दिया की थी. और सी strategy की बदलत, Max Caster इस match इंदर काफी देता डौिनेट कर पाये. पर फाइनली ले Dante Martin को भी Max Caster इस strategy समझ आई. और Dante Martin ने Max Caster इस strategy रिवर्स करकर Max Caster Y पर अपने काफी हाइफ लेग मूज लगाए. और Max Caster Y प्रफ प्रफ नीच नगा कर मैस्ट्र को यहां पर पिन करकर डांटे माटन ने यह मैच जीत लिया है जो मैच देखा जाए तो एक ठीक टाक मैच था लेकिन गाईज यह मैच एक काफी लंबा मैच चला जो मुझे नहीं लगता कि इस मैच को होना चाहिए था क्योंकि मैच होता है तो एक मैच कोन जीतता है लेकिन इसकी बाद में रैंपेश वी उपर दिखाया गया एक कैसे सैमे गवेला ने टेन चैंपेशिप तोड़ दी है जिसकी बाद रिंके अंतर मेन ओफ दियर यानि कि इतन पेज और स्कॉर्पियो स्काई और डैन लेंबर्ट ने कहा कि स पिछले वर्जन से काफी पसंद आया है और आप भी मुझे गमें गरगर बताईए कि आपका इस बेल्ट की स्वर्जन की उपर क्या कहे रहा है पर गया जैसे ही टाटल लिवील हुआ वेसे ही टाटन रॉस स्कीन की उपर सैमे गवेला टाइक उन्टी और फ्रैंक की घजिर तोड़ दिया जो देखकर देयर तैन लैबट और में अधियर काफी घुस्सा थे और यह पर बात पर बात ही करती हो डैन लैबट और में अध्यर ने कहा कि अब बहुत हुचका वायर को नकर इमैंच चाहिए तो सैमी गवेला को उनका इमैच मिलेगा जहाँ पर एक मिस्र की और किसे ने करीयर के अंदर हर किसी ने रूबिसोओ यो और आप नहीं कोई नहीं रहा थे जिसकी बात फाइनली यहां पर हो चुका था इसली करिम्पेशन के मेनविन का जहा इस मैच के अंदर Chris Tatlander और Ruby Soho को फिस कर रही थी और अगर यहाँ पर हम बात करें इस मैच की तो गाईज यह मैच सच में इस भी करेंपेशो के मेरियन की तोर पर एक बहुत ही बड़ीया मैच था क्योंकि हम इस मैच के अंदर Chris Tatlander और Ruby Soho इन दोनों की बहुत ही बड़ीया प राओ काफी शौक था लेकिन इसके बाद अगर यहाँ पर हम बात करें इस मैच की विनर की तो गाईज आउट ओफ नोवे रूबी Soho ने इस मैच के अंदर Chris Tatlander के उपर एक रूल अप पिन कर दिया और सुप्राइज एक रूल अप की सहारे Chris Tatlander को पिन करकर Ruby Soho ने मैच ज रूबी Soho ने के लिए वेट कर रहे हैं और इस साल के डबल और्टिंग पेपर रूबी Soho फाइनल रूबी Soho ने कहीं है और कुछ नहीं सुनना जो बात यहाँ पर रूबी Soho ने कहीं इसके साथ इस वी के रैंपेशो आफेज चला गया जो रैंपेशो मेरी साब से एक बह Hey, did you like that video? Click the screen for more. And where do you think you're going? Check out our official merchandise page and to support the entire cast. And thanks so much for being the elite. The elite, the elite. What, Nick, you're not gonna sing at all with me this time?